Hello friends, welcome to Macrim creation, subscribe to my channel and press bell icon to get all new updates from this channel Hello friends, welcome to my channel, आज मैं आपके लिए Macrim Mobile Holder की ये बहुत ही simple and easy design लेके आई हूँ तो friends, आप इस design को जड़र try कीजी और वीडियो अच्छा लगे तो आप वीडियो को ज़रू लाइक कीजी तो चलिए friends, देखते हैं इस beautiful design को कैसे बनाना है तो दिखिए friends, यहाँ पे हमें चाहिए two color की macrim cord और यहाँ पे जो cord है हमें three करके लेना है और five meter में मैंने इसको cut कर दिया है और यहाँ पे हमें चाहिए two ring एक है three point five inch का और जो छोटा वाला है वो two inch का है और lighter और scissor हमें चाहिए तो चलिए friends, design को बनाना start करते है सबसे पहले हमें जो छोटा वाला ring है उसमें six cord attach कर लेना है total three yellow cord और three blue cord हमें attach कर लेना है एक करके three cord जो है blue man attach कर दिया है अभी हमें left side में three yellow color की cord जो है वो attach करना है देखी friends अब हम design को बनाना start करेंगे यहाँ पे जो blue color का जो first cord है उसको लेके हमें six yellow cord से pipe in करना होगा तो इस cord के उपर हमें इस तरीके से two time करके yellow cord को wrap करना होगा इस तरीके से one by one हम एक एक करके cord को लेके यहाँ पे wrap करेंगे अब इस cord को हम छोड़ देंगे फिर next का जो blue cord है उसको लेके फिर हम यहाँ पे six cord के साथ same design बनाएंगे अभी इस cord को भी हमें छोड़ देना है देखिए फिर इसी तरीके से यहाँ पर जो और बाकी four cord है उसको लेके इस तरीके से हमें यही same yellow six cord के साथ सिर्फ piping करते जाना है देखिए फ्रेंट six जो लाइन है वो complete है अभी हम यही design को continue करेंगे तो यहाँ पर जैसे yellow से design बना है अभी बनेगा blue से तो इस side right side का जो cord है उसको लेके हमें एक-एक करके blue cord के साथ इस तरीके से piping करना होगा इस तरीके से हम line को complete करेंगे और यहाँ पर जो बाकी five cord है वो five cord के साथ भी हम ऐसे ही बनाएंगे तो यहाँ पर blue cord के साथ यह जो design है वो बन जाएगा तो देखिए friends यहाँ पर मैंने three time जो है ऐसे बना दिया है same design अभी फिर से yellow का design आया है और एक line और एक design हम यहाँ पर बनाएंगे तो अभी yellow cord के उपर हम एक-एक करके blue cord को piping करेंगे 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 देखिए friends total मैंने यहाँ पर four time जो है design को बना दिया है अभी हमें ऊपर यहाँ पर एक cord का attach करना होगा और यहाँ पर मैं use कर और यहाँ पर मैं use करूंगी yellow color की cord पहले हमें cords को यहाँ पर attach कर लेना होगा अभी हम इसमें design बनाएंगे एक बार देखिए friends इस cord के उपर right side से और एक बार इस cord के उपर left side से हमें design को बनाना होगा इस तरीके से एक बार left side से और एक बार right side से तो दोनों ही side पर मैंने design जो है उसको बना दिया है अभी हमें जो ring है 3.5 इंच का वो attach करना होगा तो यहाँ पर मैं पहले नीचे का जो cords है यह सब cord मैं एक एक करके यहाँ पर attach कर दूँगी इस तरीके से कर दो ऑद कर दो है कर दो कर दो कर दो करना है और यह जो टू कॉर्ड़ साइट का वह हमें उपर में इसको अटाच करना है तो कॉर्ड़ को हम यहाँ पर टाइटली अटाच कर देंगे इस तरीके से अटाच करने के बाद यहाँ पर जो गैप है हमें इसको कवर करना होगा एक्स्टा कॉर्ड से इस तरीके से हम एक्स्टा कॉर्ड को लेके और यहाँ पर टाच कर देंगे और इसी तरीके से हम यहाँ पर जो रिंग है गैप है उसको कवर करेंगे तो देखिए फ्रंस मिडिल में जो गैप था उस पे मैंने एट कॉर्ड को अटाच कर दिया है इस तरीके से देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8 को मैंने अटाच कर दिया है और साइट पर जो गैप था उस पे मैंने 5 करके ब्लू कॉर्ड का अटाच किया है तो अभी हमें knot बनाना है तो two करके cord लेना है इस तरीके से total four cord लेना है और four cord के middle में हमें beads attach करना है तो यहाँ पर मैं मतका beads का attach करूँगी blue color की और यहाँ पर हमें macrim का basic knot है वो लगाना है फिर next जो four cord है उसको लेकी भी हमें पहले beads attach करके और यहाँ पर knot लगा देना है तो चारो तरफ मैंने ऐसे ही दे दिया है beads को attach कर दिया है तो अभी फिर से जो design हम वो same है हमें four करके cord लेना होगा तो देखिए फ्रंस अभी यह जो knot है इसमें से हम two करके cord लेंगे और यह जो knot है इसमें two करके लेके total four करके और फिर middle में beads attach करके फिर से हम square knot लगाएंगे और ऐसी ही हमें continue करते जाना है देखिए फ्रंस से मैंने यहाँ पर बना दिया है six line one two three four five six और चारो तरफ मैंने बना दिया है अभी हमें same size का और एक ring लेना है 3.5 inch का और यहाँ पर जो सब cord है एक एकर के attach करना है तो यहाँ पर जो cord है फ्रंस मैं इसमें attach करूंगी करने के बाद one cord को जो है छोड़ देना है और उसका जो next cord है उसको लेके फिर से attach करना है इसी तरीके से फिर से हमें one छोड़ देना है और next का जो cord है उसको attach करेंगे तो मैंने ring में cords को attach कर दिया है अभी हमें कोई भी एक cord लेना है कोई भी एक cord लेके हमें सारा जो cord है उसको wrap करना है फिर फैस यह cord छोटा हो गया है तो हमें बीच में से यह दे देना होगा अच्छे से अभी एक इत करके सब cord को खीच लेना होगा ताकि जो design है वो middle में आ जाए तो अभी हम यह जो cord है सब cord को same distance में cut कर देंगे और नीचे हम bell से touch कर देंगे कर देंगे तो आपको लेके और यहाँ पर इसको भी हम कवर कर देंगे कवर कर देना होगा तो इस तरीके से मैं एक cord को बीच में से लेके और यहाँ पर basic knot लगाके यह जो ring है वो कवर कर दूँ कर देंगे तो देखिए फ्रेंट्स, सिंपल अन ब्यूटिफुल मैक्रिम मुबाइल होल्डर कम फ्लावर हैंगिंग बनके तयार है फ्रेंट्स, आप इस डिजाइन को जरू ट्राइ कीजिए और वीडियो कैसा लगा, वो भी आप मुझे बताईए, कमेंट सेक्शन में और फ्रेंट्स, आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरू सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं जब भी न्यू वीडियोज डालो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुझे तो थैंक यू फ्रेंट्स, बढ़ बाई, थैंक्स ववच्छिट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्